मैं राजीव सर आप सभी का स्वागत करता हूं chandra institute के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। तो जितने भी हमारे साथी, जितने भी मित्र जुड़े हुए हैं tgt pgt जीवविज्ञान के लाइव सेशन से, सभी साथी एक बार लिंक को कॉपी करके सभी फ्रेंड से सभी ग्रुप में कर देंगे शेयर और सभी साथियों को क्लास से जोड़ेंगे। A very good evening dear students, सभी मित्रों को शुभ संध्या, राधे राधे फ्रेंड्स। चलिए जितने भी साथी हैं, अब ये जो आपका डेली प्रैक्टिस सेशन का टाइम है, इसमें कुछ चेंजेज हुए हैं। जो रात्रि नौ बजे आपके क्लास प्रैक्टिस के चलते थे, इस समय ये प्रैक्टिस क्लास आपका शुरू किया गया है शाम सात बजे से। एक बार सभी साथियों को आप जोड़ने का प्रयास करिए, सभी साथी क्लास से जुड़ जाएं इस लाइव सेशन से। और आज का जो वीडियो है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंस होने वाला है आपका, क्योंकि इसमें बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हम लोग जो एग्जाम ओरिएंटेड हैं उनको लेके आते हैं। तो चलिए दोस्तों, let's continue. सभी साथी एक बार जोर लगाकर कर देंगे लिंक को शेयर। और बहुत सारे साथी जो है जो क्लास से अभी तक नहीं जुड़ पाए हैं। चलिए tgt pgt, देखिए लास्ट टॉपिक हम लोग टॉपिक वाइज लगातार आपकी प्रैक्टिस करा रहे हैं। लास्ट टॉपिक हम लोग किए थे कंप्लीट निडेरियंस, सीलेंट्रेट्स, और आज हेलमिन्थीज शुरू करेंगे। और हेलमिन्थीज में आपको पता है कि वार्म इसमें सम्मिलित किए जाते हैं, जितने भी कृमि होते हैं, जितने भी वार्म होते हैं, चाहे वो फ्लैट वार्म हो या endoparasite, ectoparasite, these are study in helminthes. इन सभी को हेलमिन्थीज में स्टडी करते हैं। Everything is clear. चलिए साथियों एक बार कमेंट्स के माध्यम से बता देंगे कि ऑडियो वीडियो दोनों ठीक है, आप सभी तक पहुंच रही है। If everything is okay now, तो एक बार सभी साथियों को जोड़ने का प्रयास करेंगे। जितने भी साथी क्लास से जुड़े हुए हैं इस सेशन से। चलिए दोस्तों, लेट्स कंटिन्यू, लेट्स बिगिन। तो आज का सेशन करते हैं शुरू। और सेशन का first question on your screen, आपके स्क्रीन पर प्रश्न संख्या एक सभी लोग पढ़ेंगे और आंसर करेंगे। क्वेश्चन नंबर एक आपके स्क्रीन पे है और क्या कह रहा है प्रश्न संख्या एक, सभी लोग पढ़िए आंसर करिए। बेहतरीन सवाल, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर एक पढ़ेंगे, क्या कह रहा है, द स्टडी ऑफ वार्म्स। देखिए जो कृमि होते हैं, कृमि, तो अगर सवाल ये पूछा जाता कि जो कृमि होते हैं वार्म्स इस कॉजिंग पैरासाइट, ये पैरासिटिक होते हैं, इन्फेक्टेशन ऑफ ह्यूमन, ह्यूमन के इंडोपैरासाइट और एक्टोपैरासाइट मेनली जो वार्म होते हैं, तो इनके स्टडी को क्या कहते हैं, study of worm is known as, study of worm, कृमि के अध्ययन को कहते हैं मलेकोलॉजी, हेलमिंथोलॉजी, इक्थियोलॉजी या हर्पिटोलॉजी।
जिनके एक्सोस्केलेटन कैल्शियम कार्बोनेट के बने होते हैं। और आपको पता कि मोलस्का के मेंबर्स का, किसका, मोलस्कन्स, अगर हम बात करते हैं मोलस्कन्स के मेंबर्स का जो एक्सोस्केलेटन है वो किसका बना होता है, कैल्शियम कार्बोनेट का, और कैल्शियम कार्बोनेट सी ओ सी ओ थ्री का बना होता है, इसीलिए इनके स्टडी को मलेकोलॉजी कहते हैं, मोलस्का के मेंबर का। अगर बात करते हैं बाम, तो जितने भी प्लेट बाम या जितने भी वार्म्स होते हैं, इन सभी वार्म्स की स्टडी को, कृमि की स्टडी को क्या कहते हैं, हेलमिंथोलॉजी। और ichthyology is the study of fish. अगर फिशीज के, मछली के अध्ययन की हम बात करते हैं कि मछली के अध्ययन को क्या कहते हैं, ichthyology. Herpetology is the study of reptilians. तो आपको पता है कि जो रेप्टाइल्स होते हैं, रेप्टाइल्स के स्टडी को हर्पिटोलॉजी कहते हैं या सर्पेंटोलॉजी कहते हैं। Ichthyology is the study of fish. तो इसका सही आंसर क्या होगा? हाँ बिल्कुल, इक्टो और इंडो पैरासाइट होते हैं। वेरी गुड इवनिंग साथियों, सभी साथियों को गुड इवनिंग। एक बार सभी साथी जोर लगाकर कर देंगे लिंक को शेयर। बहुत सारे मित्र, तमाम साथी हैं जो अभी तक मैं देख पा रहा हूँ क्लास से नहीं जुड़ पाए हैं, थोड़ा सा टाइम चेंज जरूर हुआ हमारा। तो अब ये डेली क्लास आपकी प्रैक्टिस सेशन की शाम सात बजे से प्रारंभ होने वाली है। तो आप लोग शाम सात बजे सभी लोग chandra institute के TGT PGT के चैनल पर राजीव सर के साथ जुड़कर और करेंगे जीव विज्ञान के बेहतरीन सवालों की प्रैक्टिस। हाँ, अब डेली शाम सात बजे को ही होगी। बिल्कुल बेटा, जितने भी साथी जुड़े हुए बता दें, डेली शाम सात बजे। तो मैंने कहा था स्टडी ऑफ वार्म, वार्म के स्टडी को क्या कहते हैं, हेलमिंथोलॉजी कहते हैं। और जितने साथियों ने इसका आंसर किया है B, B is right answer. Question number first का सही जवाब बी होगा। चलिए question number second on your screen, आपके स्क्रीन पर प्रश्न संख्या दो, ऑल वार्म्स आर, सभी जितने भी कृमि होते हैं वे हैं। तो कहा गया कि ऑल वार्म्स आर, सभी कृमि होते हैं। बताइए, ये फ्री लिविंग होते हैं, दो बार भी लिख गया, पैरासिटिक परजीवी होते हैं, ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं, मैराइन होते हैं। क्या सभी वॉर्म समुद्री होते हैं, मैराइन होते हैं? भाई वॉर्म मैराइन नहीं होते हैं, एक ऑप्शन कट गया। क्या ऑल वॉर्म्स आर, क्या सभी परजीवी होते हैं जितने भी हैं, ऑल आर पैरासाइट? नहीं नहीं, कुछ वॉर्म तो फ्री लिविंग स्वतंत्र जीवी भी होते हैं, कुछ क्या होते हैं, स्वतंत्र जीवी। तो ऑल वॉर्म्स आर नॉट, आपने कहा सभी वॉर्म जितने भी कीट हैं फ्री लिविंग नहीं है, पैरासाइट नहीं है, मैराइन नहीं है, लेकिन सभी जितने भी वॉर्म्स होते हैं वो ट्रिप्लोब्लास्टिक होते हैं। इनमें जो लेयर होती है वो कौन सी लेयर पाई जाती है, ट्रिप्लोब्लास्टिक लेयर। बिल्कुल हाँ बिल्कुल, इसका सही आंसर।
बॉटनी की प्रैक्टिस भी बहुत जल्दी बेटा शुरू करा देंगे, परेशान नहीं रहिए, बॉटनी के क्वेश्चंस भी शुरू करा देंगे। ट्रिप्लोब्लास्टिक का मतलब होता है इनकी बॉडी कैसी होती है, त्रिस्तरीय बॉडी। तो इनका शरीर अगर पूछा जाता है, त्रिस्तरीय शरीर, ट्रिप्लोब्लास्टिक बॉडी पाई जाती है इनमें, त्रिस्तरीय बॉडी पाई जाती है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्ड आपकी स्क्रीन पर, प्रश्न नंबर तीन आप पढ़ेंगे, आंसर करेंगे। फ्लेट वार्म्स आर कॉल्ड, बताइए जितने भी फ्लेट वार्म होते हैं जिनको हम लोग क्या कह देते हैं, चपटे कृमि। फ्लेट वार्म्स को क्या कहते हैं साथियों, चपटे कृमि। जिसने मेहनत किया, जिसने ईमानदारी से तपस्या की है, उसको सफलता जरूर मिली है। और आपने सही मार्गदर्शन चुना है chandra institute के ज्वाइन करके। तो बिल्कुल साथियों, जितने भी साथी जुड़े हुए हैं, क्वेश्चन नंबर तीन आपके स्क्रीन पे है और पढ़ेंगे, करेंगे फटाफट आंसर। कह रहा है कि फ्लेट वॉर्म्स आर चपटे कृमि होते हैं। बताइए जितने भी चपटे कृमि होते हैं वे होते हैं एसिलोमेट, जिनमें दो देह गुहा नहीं होती है, सीडोसिलोमेट जिनमें असत्य टाइप की देह गुहा पाई जाती है, सीलोमेटेड, और जिनमें देह गुहा पाई जाती है नन ऑफ this, इनमें से कोई नहीं। तो जो फ्लेट वॉर्म्स होते हैं, अगर चपटे कृमि की बात करते हैं तो ये एसिलोमेट्स होते हैं, इनमें अगुहिक होते हैं। ए सीलोमेट का मतलब अगुहिक, इनमें क्या नहीं पाई जाती है, गुहा नहीं पाई जाती है। सीडोसिलोमेट्स का मतलब फॉल्स सीलोम और सीलोमेट्स का मतलब ट्रू सीलोम। तो जिनमें सीलोम प्रेजेंट होता है these are true coelom, और जिसमें फॉल्स सीलोम होता है उनको सीडोसिलोमेट, और जिनमें होता ही नहीं है उनको हम क्या कहते हैं, एसिलोमेट। ये एंडोपैरासाइट है और इनमें सीलोम बिल्कुल क्या होता है, एब्सेंट। तो जितने भी साथियों ने, हाँ बिल्कुल बेटा टाइम चेंज हो गया, जितने साथी क्लास से जुड़े हुए हैं वे सभी के सभी आंसर कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री का राइट आंसर क्या होगा, ए। चलिए question number four on your screen, आपके स्क्रीन पर प्रश्न संख्या चार पढ़ेंगे। Body plan of flat worm is, flat worm का जो बॉडी प्लेन होता है, प्लेन का मतलब इसमें जो इसकी सममित होती है वो कैसी होती है। Body plane of flat worm is cell aggregated है, ब्लाइंड सेक है, ट्यूब विद इन ट्यूब है, या नन ऑफ these है। आपको पता है कि इसके जो एनस और माउथ बेसिकली एब्सेंट होता है, और एब्सेंट होने के कारण बॉडी प्लेन की अगर हम बात करते हैं तो ये कैसे होते हैं, ब्लाइंड सेक टाइप के होते हैं। ब्लाइंड सेक का मतलब यहाँ पर क्या होता है, एनस एब्सेंट होता है। अगर पूछा था कि एनस प्रेजेंट है तो एनस क्या होता है? एब्सेंट। और एनस एब्सेंट होने के कारण इनकी बॉडी जो प्लेन होता है फ्लैट वॉर्म की ब्लाइंड सेक टाइप का होता है। सेल एग्रीगेट सेलुलर तो होते नहीं है, सेलुलर नहीं होते हैं। Tube with in tube, pipe के अंदर पाइप, ये भी नहीं होते हैं। इनमें बॉडी प्लान अगर पूछा जाता है कि कैसा होता है, बिल्कुल सभी साथी इसके कर रहे हैं राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर चार का सही जवाब क्या होगा? ब्लाइंड सेक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव आपके स्क्रीन पर, प्रश्न संख्या पांच आप सभी लोग पढ़ेंगे, आंसर करेंगे। Flat worms resemble to coelenterates in, कहा गया कि जो फ्लैट वॉर्म्स है these are resemble to coelenterates, इनको सीलेंट्रेट्स से कैसे रिसेंबल करते हैं? बॉडी प्लेन के द्वारा, सिमेट्री के द्वारा, नंबर ऑफ जर्म लेयर के द्वारा या पैरासिटिज्म के द्वारा। जब फ्लैट वॉर्म को रिसेंबल करते हैं टू the coelenterates, coelenterates के द्वारा, तो देखिए जो सीलेंट्रेट्स होते हैं आपको पता कि मेंबर ऑफ सीलेंट्रेटा, इनके मेंबर कैसे होते हैं? टिश्यू ग्रेड ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होते हैं और उनमें भी बॉडी प्लेन क्या होती है, बेसिकली जो गुहा होती है, देह गुहा, वो भी एब्सेंट होती है। तो बॉडी प्लेन के द्वारा ही इनको क्या किया था, रिसेंबल। सीलेंट्रेट्स और flat worm both are resembled due to presence of body plan. ये बॉडी प्लेन के द्वारा क्या होते हैं, दोनों के दोनों सिमिलर होते हैं। चलिए बिल्कुल पांच का, पांच का जितने लोगों ने बॉडी प्लेन कहा वो होगा राइट आंसर। बिल्कुल बेटा इसका सही जवाब बॉडी प्लेन होगा, ना कि सिमेट्री। पांच का कुछ लोग कह रहे बी होगा, बी नहीं, इसका पांच का क्या होगा, body plane. Question number five, number of germ layer, नहीं नहीं, number of germ layer, symmetry C नहीं, सिमेट्री नहीं, number of germ layer, germ layer parasitism नहीं नहीं, बॉडी ऑफ प्लेन के अकॉर्डिंग पे सीलेंट्रेट्स ये क्या रहते हैं, सिंबल होते हैं, रिसेंबल्स। नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन देखेंगे, who suggested the name of Platyhelminthes, चपटे कृमि नाम किसने दिया था, कौन वह वैज्ञानिक थे और जिन्होंने इनको कहा था चपटे कृमि। तो who suggested the name of Platyhelminthes, बताइए, रॉबर्ट ग्रांट ने दिया था या गेवर्न बॉर्न ने दिया था, ल्यूकार्ट ने दिया था, वॉन सीवोल्ड ने दिया था। तो आपको पता है कि Platyhelminthes term, Platyhelminthes term was given by, discovered by Gevenbauer. अगर पूछा जाता है कि किसने खोजा था, तो गेवन बॉर नामक वैज्ञानिक ने the term Platyhelminthes name was given by Gevenbauer. चलिए छह का बी, क्या बात है, सभी के सभी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं और जितने भी साथी पढ़ रहे हैं इसमें धुआंधार तरीके से कर रहे हैं सही जवाब। एक बार जोर लगाकर शेयर कर दीजिए। बहुत सारे मित्र मैं देख पा रहा हूँ अभी तक सेशन से जुड़ नहीं पाए हैं। जितने साथी जुड़ते थे अभी तक हमें लग रहा है ये सूचना उन लोगों को नहीं पहुंची कि सात बजे। चलिए बहुत सारे साथी जुड़ने का प्रयास कर रहे हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट सेवन आपके स्क्रीन पर।
Body is unsegmented, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है और इस पर स्टार लगा लेंगे। TGT PGT के लिए most important question for the session, आज के सेशन का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कह रहा है? Body is unsegmented in, body खंड विहीन होती है। अनसेगमेंटेड क्या है? आपने कहा बॉडी खंड विहीन होती है, तो बॉडी is unsegmented, खंड विहीन होती है किसमें? प्लेनेरिया में, मेसोसोमा में, सिस्टोसोमा में या ऑल ऑफ these में। अनसेगमेंटेड बॉडी, जितने भी हेलमिन्थीस के मेंबर्स होते हैं इन सभी में बॉडी कैसी होती है? अनसेगमेंटेड। तो प्लेनेरिया की बॉडी या मीसोस्टोमा की बॉडी या सिस्टोसोमा की बॉडी, ऑल ऑफ these अगर हम पूछते हैं कि सभी की बॉडी कैसी होती है? अनसेगमेंटेड। प्लेनेरिया की बॉडी में, प्लेनेरिया में बहुत इंपॉर्टेंट सवाल ये पूछा जाता है कि इसको चाकू के धार पे कहा जाता है कि जितने टुकड़े होंगे इसके उतने ही एक नया एनिमल डेवलप हो जाएगा। तो power of regeneration is found in more in planaria. तो अगर सवाल ये पूछा जाता है कि पावर ऑफ रीजनरेशन, पुनरुद्भवन की क्षमता, अगर सवाल ये पूछा जाता है कि पावर ऑफ रीजनरेशन, पुनरुद्भवन की क्षमता सबसे अधिक किसमें होती है, तो प्लेनेरिया में होती है। प्लेनेरिया को चाकू की धार पर जितने टुकड़े आप कर देंगे उतना ही एक नया एनिमल डेवलप होता है। तो power of regeneration maximum found in planaria. और यहाँ पर बॉडी अनसेगमेंटेड होती है ऑल ऑफ these, schistosoma में भी, मीसोस्टोमा में भी, प्लेनेरिया। तो इस पे क्या होगा? प्लेटी हेलमेंथीस के मेंबर है ऑल ऑफ these helminthes. तो इसका सही जवाब क्या होगा? सेवन का डी। वेरी गुड दोस्तों, सभी मित्रों ने दिया है इसका सही जवाब। क्वेश्चन नंबर एट आपके स्क्रीन पर, और सभी लोग पढ़ेंगे, करेंगे फटाफट आंसर। क्वेश्चन नंबर एट क्या कह रहा? What is the common amongst tapeworm liver fluke? Liver fluke और टेप वार्म दोनों में एंड प्लेनेरिया, प्लेनेरिया में भी अगर कहा जाता है what is the common amongst, इन सभी में कॉमन क्या है, किसमें किसमें? टेप वार्म में चपटे कृमि, लीवर फ्लूक में जिसको हेपेटिका कह देते हैं, फैसियोला हेपेटिका, और प्लेनेरिया, प्लेनेरिया, प्लेनेरिया में, फैसियोला में और टेप वार्म में, इन सभी में कॉमन क्या है? They are all found in gut, ये सभी गट में पाए जाते हैं, एलिमेंट्री कैनाल में। They are all segmented, ये सभी खंड युक्त होते हैं। They all have the flattened body, ये सभी फ्लैटेंड बॉडी रखते हैं। They all have a coelom, इन सभी में सीलोम पाई जाती है। तो देखिए दो सेगमेंट, दो क्वेश्चन के तो आंसर आप फटाफट ऐसे काट देंगे। कैसे काट देंगे? आपने कहा what is the common amongst the tapeworm, liver fluke and planaria, इन सभी के जब हम बात करते हैं कॉमन क्या है, तो देखिए बॉडी इनका अभी मैंने थोड़ी देर पहले बताया था, they are all segmented. यहां पर कहा गया कि ये सभी खंड युक्त होते हैं, जबकि ये सभी खंड विहीन होती हैं। तो दो सेंटेंस तो आपने ऐसे काट दिए। They all have coelom, क्या ये सभी सीलोम रखते हैं? जी नहीं, क्योंकि मेंबर्स इसके कैसे होते हैं? एसीलोमेट होते हैं।
अब सवाल दो बचे, they all are found in gut, क्या ये सभी गट में परजीवी होते हैं, एलिमेंट्री कैनाल आहार नाल में पैरासाइट होते हैं, या they all have the flattened body, या सभी चपटी शरीर रखते हैं, तो इसीलिए इनको टेप वॉर्म कहा जाता है, चपटे कृमि कहा जाता है, इनको फ्लैट वॉर्म कहा जाता है। Flat worm is known as due to presence of flattened of body. तो इसका आंसर क्या जाएगा, C, all is not found in gut, सभी गट में नहीं पाए जाते हैं, तो इसलिए इसका राइट आंसर क्या होगा, सी। प्रश्न नंबर आठ का, और सभी मित्रों ने दिए है राइट आंसर। बिल्कुल दोस्तों बेहतरीन सवाल, आप सभी लोगों ने इसका राइट आंसर किया है। इस सवाल का सही जवाब क्या होगा, सी। क्वेश्चन नंबर एट का right answer is goes to C. Nine number question आपके स्क्रीन पे, प्रश्न संख्या नौ, और आप पढ़ेंगे करेंगे धुआंधार तरीके से क्वेश्चन, मोस्ट इंपॉर्टेंट भाई, जितना स्टार लगाए उतना स्टार लगा सकते हैं, क्योंकि तीन सौ करोड़ बार ये सवाल TGT, PGT, NVS, ANVS, KVS सभी जगह पूछा हुआ सवाल है, तीन सौ करोड़ बार। मैंने कहा ना most important question of the session, her bar paper में आपको देखने को मिलता है ऐसा सवाल, कभी पेपर बना ही नहीं इसके, इस प्रश्न के अलावा। Flame cells are, flame cells जिनको कह देते हैं ज्वाला कोशिकाएं, क्या कह देते हैं, ज्वाला कोशिकाएं। और देखिए सवाल क्या कह रहा है कि ज्वाला जो कोशिकाएं होती हैं, flame cells excretory organ of, ये सभी उत्सर्जी अंग है किसके, सीलेंट्रेट्स के, प्लेटीहेलमिन्थीस के, एनिलिडा का, इकाइनोडर्मेटा का। तो फ्लेम सेल्स ज्वाला कोशिकाएं पाई जाती हैं, स्पेसिफिक सेल्स होती हैं, these are found in किसमें पाई जाती हैं, प्लेटीहेलमिन्थीस के मेंबर्स में पाई जाती हैं, और इन्हीं के द्वारा एक्सक्रीशन करता है। ये जो सीलेंट्रेट्स के मेंबर्स होते हैं, there is not excretory organ, इनमें कोई भी ऐसा एक्सक्रीटरी ऑर्गन पूछा जाता है कि नाइट्रोजन सबस्टेंस के लिए कोई स्पेसिफिक ऑर्गन नहीं है। प्लेटीहेलमिन्थीस के मेंबर्स में क्या होती है, फ्लेम सेल्स। एनिलिडा की बात करते हैं तो इनमें नेफ्रीडिया पाई जाती है, क्या पाई जाती है, नेफ्रीडिया। तो एनिलिडा के मेंबर नेफ्रीडिया के द्वारा क्या करते हैं, एक्सक्रीशन, बट प्लेटीहेलमिन्थीस के मेंबर किसके द्वारा करते हैं, फ्लेम सेल्स के द्वारा। इकाइनोडर्मेट्स में, इकाइनोडर्मेट्स के मेंबर्स में रीनल सिस्टम जो होता है वो डेवलप हो जाता है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, हाँ बिल्कुल जितने भी साथी आंसर कर रहे हैं, बिल्कुल दोस्तों क्वेश्चन नंबर नाइन का बी राइट आंसर होगा, और सभी साथी इसका सही जवाब दे रहे हैं। मैं देख पा रहा हूं जितने भी साथी क्लास से जुड़े हुए हैं बेहतरीन ढंग से आप लोग कर रहे हो आंसर। क्वेश्चन नंबर नौ का सभी मित्रों ने किया है answer B. Next question number ten आपके स्क्रीन पे, प्रश्न संख्या दस, और सभी लोग पढ़ेंगे करेंगे फटाफट आंसर। क्वेश्चन नंबर दस देखिए अच्छे से ध्यान लगाकर पढ़ेंगे क्वेश्चन को, क्या कह रहा है, the excretory structure of play, flat worm are Malpighian tubules. कह रहे हैं।
कि इसका ए ऑप्शन है भाई, ये ये प्रश्न नहीं है, यहाँ पर ऑप्शन ए है जो रेड पेन से वाले लिखा गया, लेकिन मैंने इसको करेक्ट कर दिया। इस क्वेश्चन में थोड़ा सा करेक्शन ये था, the excretory structure of flat worm are, flat worm का एक्सक्रीटरी स्ट्रक्चर क्या है, इन, ये उत्सर्जन किसके द्वारा करते हैं, जितने भी चपटे कृमि होते हैं, देखिए मैलपीगियन ट्यूबुल्स के द्वारा करते हैं क्या? आपको बता कि मैलपीगियन ट्यूबुल्स के द्वारा एक्सक्रीशन कौन करता है? बिल्कुल बेहतरीन दोस्तों, सभी के सभी साथी इसका राइट आंसर कर रहे हैं। क्या बात है दोस्त, क्या बात है, क्या बात है। दस का D D D D, flame cells, flame cells. तो मैंने ये कहा कि ग्रीन ग्लैंड्स के द्वारा कौन करता है, तो आपको पता है कि मेंबर ऑफ, अगर हम बात करते हैं मेंबर ऑफ, मेंबर ऑफ जो इंसेक्टा के हैं वे मेंबर किसके द्वारा करते हैं, मैलपीगियन ट्यूबुल्स के द्वारा। तो जो इंसेक्ट्स होते हैं, जितने भी कीट होते हैं, वे किसके द्वारा करते हैं, मैलपीगियन ट्यूबुल्स के द्वारा। मेटानेफ्रीडिया पाई जाती है, मेटानेफ्रीडिया ये डेवलप होती है और ये भी किसमें पाई जाती है, तो एनिलिडा में बेसिकली नेफ्रीडिया के द्वारा होता है। मेटानेफ्रीडिया की अगर हम बात करते हैं तो आर्थ्रोपोडा, एनिलिडा, मोलस्कन्स में, इन सभी में होता है। तो आर्थ्रोपोडा आप यहाँ भी कह सकते हैं Insecta. Green glands, green glands ये ऑर्गन ऑफ वोजनस और ग्रीन ग्लैंड और क्रेवर्स ऑर्गन, ये सभी एक्सक्रीटरी सबस्टेंस, एक्सक्रीटरी मटेरियल का सिक्रीशन करने वाले सेल्स हैं। तो यहाँ पर इसका सही आंसर क्या होगा, दस का डी, आपने कहा फ्लेम सेल्स। क्या बात है, बिल्कुल हाँ, ग्रीन ग्लैंड्स ये भी इंसेक्टा में ही है, आर्थ्रोपोडा में, बट किसका है, अरेक्डियन, अरेक्डियन का है। और अरेक्डियन के मेंबर्स की अगर हम बात करते हैं, अरेक्डियंस, तो ये स्पाइडर में किसमें होता है, स्पाइडर एंड स्कॉर्पियन। तो अगर हम बात करते हैं स्कॉर्पियन, स्कॉर्पियन के साथ साथ स्पाइडर, तो इन सभी में अगर पूछा जाए स्पाइडर, स्पाइडर और स्कॉर्पियन, बिच्छू और मकड़ी में जो एक्सक्रीशन होता है वो किसके द्वारा होता है, ग्रीन ग्लैंड्स के द्वारा। तो इसका सही आंसर क्या होगा, डी। तो जितने भी साथियों ने इसका आंसर डी किया वो हंड्रेड परसेंट है right. Question number eleven on your screen, प्रश्न संख्या ग्यारह आपके स्क्रीन पर, सभी लोग पढ़ेंगे और करेंगे फटाफट answer. Question number eleven on your screen, प्रश्न संख्या ग्यारह। देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह क्या कह रहा है, flame cells are associated with, कि फ्लेम सेल्स सभी होती हैं किसके साथ एसोसिएटेड होती हैं, एक्सक्रीशन के साथ, रिस्पिरेशन के साथ, डाइजेशन के साथ, न्यूट्रिशन के साथ। बहुत बार बताया इस सवाल को, तो आप घूर दो अब गोला काला हो जाएगा। जब भी क्वेश्चन आपको फ्लेम सेल्स का दिख जाएगा तो आप ऐसे प्रश्न को घूर देंगे और गोला काला करते जाएंगे। बिल्कुल दोस्त, बिल्कुल बिल्कुल। क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सभी साथी आंसर कर रहे हैं एक्सक्रीशन, एक्सक्रीशन। अच्छा एक चीज बता दो, अगर सवाल ये पूछा जाता है कि जो फ्लेम सेल्स होती है, फ्लेम सेल्स का एक्सक्रीटरी मटेरियल क्या है, ये फ्लेम सेल्स के द्वारा जो हेलमिन्थीस की मेंबर होती है एक्सक्रीशन करता किसके है, अमोनिया का, यूरिया का, अमीनो एसिड का, यूरिक एसिड का। बताते देखते हैं कौन बताता है इसका राइट आंसर। बिल्कुल।
जितने भी साथी आंसर कर रहे हो ए हंड्रेड परसेंट राइट है क्वेश्चन नंबर ग्यारह का। प्रश्न नंबर बारह आपके स्क्रीन पर आ रहा है और सभी लोग पढ़ेंगे, करेंगे फटाफट answer. Question number twelve on your screen, प्रश्न संख्या बारह, pick up the correctly matched, इनमें से जो सही मैच है उसको आप पकड़ेंगे। मार्सुपीजियम ये प्लेटिपस है क्या? अगर पूछा मार्सुपीजियम प्लेटिपस है, जी नहीं है। ब्लवर पाए जाते हैं कंगारू में, कंगारू में क्या ब्लवर पाए जाते हैं? नहीं, it's a characteristic feature of किसका, तो वेल का है या फिशेस का है। Flame cells are flatworm, flatworm में फ्लेम सेल्स पाई जाती हैं, जी हाँ, ये इसका बिल्कुल सही आंसर है। Water vascular system in sponge, sponge में वाटर वैस्कुलर सिस्टम क्या पाया जाता है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? सी। चलिए दोस्तों, बिल्कुल वाटर वैस्कुलर सिस्टम अगर पूछा जाता है, चलिए क्या बात है साथियों, बारह का C C C C C C C सभी लोगों ने पकड़ लिया आंसर। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व का राइट आंसर क्या होगा? सी। जितने भी साथी इसका आंसर कर रहे हैं क्वेश्चन नंबर बारह का, तो सही जवाब क्या कर रहे हैं? सी। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर तेरह आपके स्क्रीन पे, सभी साथी, मैंने कहा ना जितने भी साथी हमारे जुड़े हुए हैं वो धुआंधार तरीके से करेंगे प्रैक्टिस TGT PGT जीव विज्ञान की। Question number thirteen on your screen, प्रश्न नंबर तेरह आपके स्क्रीन पर है और सभी लोग पढ़िए, करिए फटाफट answer. In flatworms the excretory organ are, flatworm में एक्सक्रीटरी ऑर्गन क्या है बताइए? आर्कियोसाइट्स, सोलेनोसाइट, नेफ्रॉन्स या नेफ्रीडिया। जब कहा गया कि फ्लेट वॉर्म में चपटे क्रम में एक्सक्रीटरी ऑर्गन क्या है, थोड़ा सा प्रश्न को घुमाया गया, आर्कियोसाइट, सोलेनोसाइट, नेफ्रॉन्स और नेफ्रीडिया, तब इसका आंसर आप क्या करेंगे जल्दी से बताएंगे साथियों। हाँ प्लेटिपस, बहुत अच्छा, बिल्कुल। चलिए भाई बताइए क्वेश्चन नंबर थर्टीन का, कुछ लोग ए बता रहे हैं, कुछ लोग बी बता रहे हैं, कुछ लोग सी बता रहे हैं, क्या बात है। देखिए in flatworm the excretory organ, flatworm में जो एक्सक्रीटरी ऑर्गन होते हैं आपको पता है इनको सोलेनोसाइट्स कहते हैं। फ्लेम सेल्स, जो फ्लेम सेल्स होती है, these are, these are is also known as, in flame cells को हम क्या कह देते हैं? सोलेनोसाइट्स। तो जितने भी आंसर दे रहे हैं तेरह का बी वो हंड्रेड परसेंट है राइट, बिल्कुल solenocyte, solenocyte is the right answer. Question number thirteen का सही जवाब क्या होगा? बी।
फ्लेम सेल्स, देखिए चौदह नंबर प्रश्न आपके स्क्रीन पर है और सभी लोग पढ़ेंगे, करेंगे फटाफट राइट आंसर। फ्लेम सेल्स बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, प्रश्न नंबर चौदह क्या कह रहा है? Flame cells are used for, ज्वाला कोशिकाओं का यूज करते हैं आस्मो रेगुलेशन में, एक्सक्रीशन में, both of these, none of these. Osmo regulation का मतलब होता है शरीर में परासरण दाब को, किसको भाई? परासरण दाब को नियंत्रित करना, और जो परासरण दाब होता है उसे कहते हैं जल संतुलन करना। क्या करना? वाटर बैलेंस करना, परासरण दाब को नियंत्रित करना। एक्सक्रीशन भी होगा, आस्मो रेगुलेशन भी होगा, तो answer is goes to C. चौदह नंबर प्रश्न का सही आंसर क्या होगा? सी। क्या बात है दोस्त, सभी के सभी मित्र कर रहे हैं राइट आंसर। चौदह का सी दोनों होगा, एक्सक्रीशन भी आस्मो रेगुलेशन भी। आस्मो रेगुलेशन का मतलब होता है परासरण दाब को नियंत्रण करना, और ये बॉडी में जब एक्सेस वाटर हो जाता है तो एक्सेस वाटर को शरीर से बाहर निकाल के वाटर को बैलेंस करना क्या कहलाता है? आस्मो रेगुलेशन। एक्सक्रीशन ही सुना था, नहीं नहीं बेटा एक्सक्रीशन नहीं सुनना है, एक्सक्रीशन और आस्मो रेगुलेशन दोनों सुनना है, केवल एक से काम नहीं चलने वाला है। चलिए, क्योंकि दोनों का सेम फंक्शन है। Question number fifteen on your screen, आपके स्क्रीन पर प्रश्न संख्या पंद्रह, सभी लोग पढ़ेंगे, करेंगे आंसर। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या कह रहा है? Parasitic animals have well developed, जो पैरासिटिक एनिमल्स होते हैं इनमें अच्छी तरीके से पूर्णतः विकसित क्या होता है? रिप्रोडक्टिव सिस्टम अच्छे से डेवलप होता है, डाइजेस्टिव सिस्टम। भाई अगर ये बताओ, जब पैरासिटिक एनिमल्स की बात कर रहा है और पैरासिटिक का मतलब होता है परजीवी, अगर मैं बात करूं इनमें अच्छे से डाइजेस्टिव सिस्टम होता तो ये परजीवी ही क्यों होते? तब तो ये अच्छे से क्या करते, अपना भोजन खाते पचाते। तो इनमें डाइजेस्टिव सिस्टम लेस डेवलप होता है या ना के बराबर डेवलप होता है। रेस्पिरेटरी सिस्टम, आपको पता है कि पैरासिटिक एनिमल्स और ये बेसिकली इंडो पैरासाइट होते हैं। कैसे पैरासाइट होते हैं? इंडो पैरासाइट्स होते हैं। और जब इंडो पैरासाइट्स होते हैं तो इनमें एक्सक्रीटरी सिस्टम तो डेवलप होता है, बट रेस्पिरेटरी सिस्टम भी लेस डेवलप होता है इंडो पैरासाइट होने के कारण। ऑल ऑफ दीज तो हो ही नहीं सकता क्योंकि दो आंसर कट गए, तो इनमें वेल डेवलप्ड कौन सा होता है? रिप्रोडक्टिव सिस्टम, क्योंकि इनमें मेटामॉर्फोसिस पूरा होता है और लार्वल स्टेज भी पाई जाती है। तो पैरासिटिक एनिमल्स वेल डेवलप्ड, इनमें वेल डेवलप्ड क्या पाया जाता है? रिप्रोडक्टिव सिस्टम। जितने लोगों ने पंद्रह का ए आंसर किया वो हंड्रेड परसेंट राइट किए, बिल्कुल बहुत अच्छा, बहुत अच्छा दोस्तों। हाँ।
बहुत अच्छा, बिल्कुल रवि स्पेशल कह रहे हैं skeletal system, respiratory, circulatory absent होते हैं। बिल्कुल दोस्त, ये सभी क्या होते हैं? एब्सेंट, क्योंकि इंडो पैरासाइट है। Question number 16 on your screen, प्रश्न संख्या 16 आपके स्क्रीन पे है। इन प्लेटी हेलमेंथीज, प्लेटी हेलमेंथीज में ले नर्व कार्ड और प्रेजेंट, इनमें नर्व कार्ड पाई जाती है, nerve cord are absent, absent होता है, nerve net are present, nerve net पाई जाती है, ऑल आर प्रेजेंट, सभी पाए जाते हैं। प्रिमिटिव टाइप नर्वस सिस्टम पाया गया था किसमें? हाइड्रा में। मैंने कहा था कि प्रिमिटिव टाइप, अगर सवाल ये पूछा जाता है कि primitive type nervous system is found in hydra, primitive type nervous system बताइए, प्रिमिटिव टाइप नर्वस सिस्टम किसमें पाया गया था? Primitive type nervous system hydra में पाया गया था, उसमें ब्रेन क्या था? एब्सेंट। तो primitive type nervous system is found in hydra. तो यहां पर अगर पूछा जाता है कि ब्रेन डेवलप होता है कि नहीं, तो सीलेंट्रेट्स में ध्यान देना, इसमें नर्व कार्ड एब्सेंट होता है, नर्व नेट प्रेजेंट होता है, या ले नर्व कार्ड आर प्रेजेंट। तो हाइड्रा के जितने भी मेंबर्स होते हैं इनमें क्या होता है? नेट नर्व कार्ड अगर हम बात करते हैं तो वो क्या होता है? Present. Nerve cord are present, इनमें नर्व कार्ड क्या होता है? उपस्थित, एब्सेंट नहीं, क्योंकि primitive type nervous system found in hydra, तो इनमें थोड़ा सा डेवलप हो जाता है। तो इसका आंसर क्या होगा? ए, बिल्कुल 16 का ए। और मैं देख पा रहा हूं इस सवाल का लैडर लाइक, बहुत अच्छा, वेरी गुड बेटा, ladder like nervous system is found in, तो किसमें पाया जाता है? प्लेटी हेलमिन्थीस के मेंबर्स में, प्रिमिटिव एंड लैडर टाइप। चलिए बिल्कुल साथियों, क्वेश्चन नंबर 16 आपके स्क्रीन पर, प्रश्न संख्या 17 सभी लोग पढ़ेंगे और करेंगे आंसर। क्वेश्चन नंबर 17 देखिए क्या कह रहा है, पढ़ेंगे आंसर करिए। Question number 16, which one is not larval stage of flatworm? Flatworm में कौन सा एक लार्वल स्टेज नहीं है? Which one is not larval stage of flatworm? Flatworm में कौन सा एक लार्वल स्टेज नहीं है? तो पूछा जाए miracidium larva, bipinnaria larva, cercaria larva, redia larva. देखिए यहां पर एक अच्छी सी ट्रिक आपको दिखा देते हैं, और ट्रिक में आपको याद रखना है मिस आरसी मल्होत्रा। कौन याद रखेंगे? मिस आरसी, आरसी मल्होत्रा। तो अगर पूछा जाता कि मिस आरसी मल्होत्रा, तो इसमें सभी की सभी इसकी लार्वल स्टेज आ जाती है। इस ट्रिक में इसकी सभी लार्वल स्टेज आ जाती है। और ट्रिक क्या कह रहा है? मिस आरसी मल्होत्रा। तो मिस से मतलब हो जाएगा मिरासीडियम और सा से हो जाएगा cercaria. Miss miracidium, redia, miracidium, redia, cercaria, metacercaria.
तो ये सभी की सभी पाई जाती हैं। देखिए रेडिया भी पाई जाती है, सर्केरिया भी पाई जाती है, मिरासीडियम भी पाई जाती है, but Bippennaria is not larval stage of, not larval stage of flatworm. बिल्कुल it is the larval stage of क्या होता है, मिस आरसी मल्होत्रा। बिल्कुल बिपनेरिया ये इकाइनोडर्मेटा में होता है। जितने भी साथी बिल्कुल आंसर बी बता रहे हैं वो हंड्रेड परसेंट राइट है। बिल्कुल दोस्त इसका सही जवाब क्या होगा, बिपनेरिया। मिस आरसी मल्होत्रा आपको याद है, इसमें सर्केरिया, मेटासर्केरिया, रेडिया और मिरासीडियम ये सभी पाए जाते हैं। वेरी गुड दोस्त, क्या बात है, सभी के सभी साथी इसका कर रहे हैं राइट आंसर। क्वेश्चन नंबर 18 आपके स्क्रीन पर। Question number 18, classification of flatworm is based on, किस आधार पर फ्लैटवॉर्म का इज द बेस्ड ऑन, किस आधार पर क्लासिफिकेशन किया गया था, इनका वर्गीकरण किया गया था। फ्लैटवॉर्म का वर्गीकरण ऑन द बेसिस ऑफ किस बेस पे किया गया था, तो मोड ऑफ लाइफ, इनके लाइफ के मोड पर, प्रेजेंस ऑफ गट, इनमें एलिमेंट्री कैनाल के प्रेजेंसी के आधार पे, सीलिया ऑन बॉडी, बॉडी पर सीलिया के बेस पर, या ऑल ऑफ these. देखिए सबसे पहले तो आपसे बता दूं कि प्लेटीहेलमिन्थीस के मेंबर्स का जो वर्गीकरण किया गया था in the presence of body cilia, शरीर पर सीलिया के प्रेजेंस में, इन प्रेजेंस ऑफ गट और एलिमेंट्री कैनाल के बेस पर। तो मोड ऑफ लाइफ, इनके मोड ऑफ लाइफ की अगर बात करते हैं तो ये भी होगा इसका राइट आंसर। तो इनका जो क्लासिफिकेशन, इनका जो वर्गीकरण किया गया था प्लेटीहेलमिन्थीस के मेंबर्स का, फ्लैटवॉर्म के मेंबर्स का, on the basis of mode of life, presence of gut and cilia body, इन सभी के बेस पर किया गया था। तो इसका राइट आंसर क्या होगा क्वेश्चन नंबर 18 का, 18 नंबर प्रश्न का सही जवाब क्या करेंगे, डी। जितने साथी इसका डी कर रहे हैं राइट आंसर होगा। बिल्कुल सभी साथी इसका आंसर, बहुत सारे लोग पहुंच पा रहे हैं। मोड ऑफ लाइफ बिल्कुल साथ इसका डी राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 18 का सही जवाब क्या होगा, D. Question number 19 on your screen, आपके स्क्रीन पर प्रश्न संख्या 19 क्या कह रहा, Turbellaria, Trematoda, Cestoda belong to the. देखिए यहां पर देखेंगे ध्यान से, टर्बेलेरिया, ट्रीमेटोडा और Cestoda, it is the classification of Platyhelminthes flatworm का। फ्लैटवॉर्म का जब क्लासिफिकेशन किया गया तो इनके जो क्लास बांटे गए थे वो कौन सा बांटा गया था, टर्बेलेरिया, ट्रीमेटोडा और तीसरा कौन सा बांटा गया था, सिस्टोडा। तो these are cnidarians, Platyhelminthes, annelids and Echinodermata. तो ये सभी के सभी क्लासिफिकेशन इनका क्लास किया गया था प्लेटीहेलमिन्थीस का। टर्बेलेरिया, टर्बेलेरिया के बाद ट्रीमेटोडा।
सिस्टोडा। तो ये सभी बिल्कुल प्लेटी हेलमेंथीज की क्लास है। बिल्कुल दोस्त, किसकी क्लास है? प्लेटी हेलमेंथीज की क्लास है। This class are Platyhelminthes member, ये सभी के सभी प्लेटी हेलमेंथीज क्लास के मेंबर्स हैं। चलिए दोस्तों, वेरी गुड, सभी के सभी साथी और कर रहे हैं यहाँ पर राइट आंसर मैं देख पा रहा हूँ। बिल्कुल दोस्त, all of this is question number 19 का सही जवाब होगा। प्रश्न संख्या 20 आपके स्क्रीन पर क्या कह रहा है? टर्बिलेरियंस आर फ्री लिविंग। जब कह रहे हैं कि टर्बिलेरियंस होते हैं फ्री लिविंग, तो ध्यान दीजिएगा, these are cestodes, flatworm, nematodes या ट्रीमेटोड्स। टर्बलेरियंस ये फ्री लिविंग होते हैं और टर्बलेरिया के मेंबर कैसे होते हैं? एक्टोपैरासाइट। ये कैसे होते हैं? एक्टोपैरासाइट। तो अगर सवाल ये पूछा जाता है कि मेंबर ऑफ टर्बेलेरियंस या मेंबर ऑफ जो टर्बेलेरिया होते हैं वे सभी के सभी फ्री लिविंग होते हैं, तो फ्री लिविंग अगर है तो ये होंगे क्या? क्या सिस्टोड्स होंगे? क्या सिस्टेटोडा के मेंबर होगा? भाई जब टर्बिलेरियंस की बात करेंगे तो सिस्टोड्स तो एक अपने आप में खुद ही क्लास है। प्लेट वॉर्म है, बिल्कुल हाँ, ये चपटे कृमि होते हैं और एक्टोपैरासाइट होते हैं। अगर बात करते हैं निमेटोड्स, जी नहीं। अगर बात करते हैं ट्रीमेटोड्स, नहीं। टर्बलेरियंस की मेंबर्स की बात करते हैं तो these are ectoparasite और ये प्लेट वॉर्म होते हैं। बिल्कुल आपने का इसका राइट आंसर क्या होगा? बी। और सभी साथियों ने बिल्कुल मेंबर ऑफ टर्बेलेरिया, प्लेनेरिया, बिल्कुल दोस्त प्लेटफॉर्म है, तो आंसर 20 का आप लोगों ने किया। चलिए question number 21 on your screen, 21 number प्रश्न आपके स्क्रीन पर। क्लास ट्रीमेटोडा इंक्लूड्स, कहा गया कि ट्रीमेटोडा क्लास में किस मेंबर्स को रखा गया, इसमें से ये राउंड वॉर्म आता है क्या इसमें? बताइए क्लास ट्रीमेटोडा के मेंबर्स में क्या राउंड वॉर्म आता है, जिनको हम गोल कृमि या धागा कृमि कह देते हैं? आल फ्लैट वॉर्म आते, क्या सभी चपटे कृमि आते हैं, आल बॉम्स आते हैं या फ्लूक आते हैं? जैसे सिस्टोमा है, सिस्टोमा के साथ साथ जैसे हम लोग कह देते हैं ब्लड फ्लूक, सिस्टोमा को क्या कह देते हैं? ब्लड फ्लूक। तो अगर हम सिस्टोमा की बात करते हैं, सिस्टोमा को क्या कहते हैं? Blood fluke. तो क्या अगर पूछा जाता कि इसमें फ्लूक्स आते हैं, ब्लड फ्लूक जिसको हम सिस्टोमा कह देते हैं, तो ब्लड फ्लूक्स सिस्टोमा। तो अगर पूछा जाए ट्रीमेटोडा के मेंबर्स में राउंड वॉर्म तो आते नहीं है, आल फ्लैट वॉर्म कैसे हो जाएंगे, आल वॉर्म कैसे होंगे? तो मेंबर ऑफ अगर ट्रीमेटोडा की बात करते हैं तो इनमें फ्लूक को इंक्लूड किया गया, इनमें फ्लूक सम्मिलित होते हैं। तो बिल्कुल जितने साथी इसका आंसर डी कर रहे हैं वो डी फ्लूक आते हैं, बिल्कुल रवि स्पेशल कह रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 21 का इसमें क्या आते हैं? 21 का fluke, Fasciola hepatica, Schistosoma, These member of, these member of trematodes, तो आपको पता होना चाहिए कि जो ट्रीमेटोडा है इसमें फैसियोला हेपेटिका, सिस्टोसोमा, फैसियोला गंजेटिका, ये सभी के सभी लीवर फ्लूक्स, सी फ्लूक, ये सभी के सभी किसमें आ जाते हैं, फ्लूक्स में आ जाते हैं। फैसियोला हेपेटिका, फैसियोला गंजेटिका, उसके साथ साथ सिस्टोसोमा ब्लड फ्लूक, ये सभी members includes in flukes. Question number 22 on your screen, liver fluke. देखिए कितना अच्छा सवाल है। Liver fluke belong to the class. सबसे पहले तो ये जानेंगे कि लीवर फ्लूक किस क्लास का मेंबर है, सिस्टोडा का, नीमेटोडा का, टर्विलेरिया का, ट्रीमेटोडा। लीवर फ्लूक को क्या कह देते हैं भाई, इसको फैसियोला हेपेटिका कह देते हैं। क्या बोल देते हैं, फैसियोला हेपेटिका। तो इसको अगर फैसियोला हेपेटिका कहा गया लीवर फ्लूक को, और इसको सीप वॉर्म भी कहा गया। फैसियोला हेपेटिका को क्या कहा गया, सीप वॉर्म, क्योंकि ये भेड़ पे क्या होता है, पैरासाइट होता है। तो इसका मेंबर किसका है, सिस्टोडा का मेंबर है क्या, जी नहीं, निमेटोडा का, ट्रिवलेरिया का, ट्रीमेटोडा। तो member of liver fluke belong to the class, अगर इसका मेंबर पूछा जाता है तो बताइए दोस्त लीवर फ्लूक किस क्लास का मेंबर है। फैसियोला हेपेटिका का अगर पूछा जाता है कि किस क्लास का मेंबर है, Fasciola hepatica is the member of, तो भाई लीवर फ्लूक या लीवर वार्म कह देते हैं, सी फ्लूक कह देते हैं, is the member of Trematoda. तो जितने साथी बाईस का सी कर रहे हैं, सी नहीं होगा बेटा, सी नहीं होगा, डी इज राइट आंसर। क्या होगा, D is right answer. Question number 22 का सही जवाब क्या करेंगे, D. Question number 23 on your screen. आपके स्क्रीन पर प्रश्न संख्या 23 सभी लोग पढ़ेंगे, करेंगे answer. Alimentary canal is absent in animals of the class. ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, अभी वर्ष 2021 के TGT PGT परीक्षा में आया हुआ भी सवाल है। ये टीजीटी अगर सवाल पूछा जाता कि TGT PGT 2021 के परीक्षा में आया हुआ सवाल भी है और इंपॉर्टेंस है, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है सवाल। Alimentary canal is absent in, किसमें एलिमेंट्री कैनाल नहीं पाई जाती, कौन से ऐसे फ्लूक है, किस क्लास के मेंबर्स हैं, तो अरेक्निडा में पाई जाती है कि नहीं पाई जाती है, सिस्टोडा में, ट्रिमेटोडा में, एपोडा। जब एलिमेंट्री कैनाल कहते हैं तो ध्यान दीजिएगा, alimentary canal is absent in cestodans. तो सिस्टोडा के मेंबर्स जो होते हैं इनमें एलिमेंट्री कैनाल्स एब्सेंट होती है। और सिस्टोडा के अगर हम मेंबर की बात करते हैं तो इसमें टीनिया सोलियम, टीनिया सेजिनाटा आ जाता है। तो इसके मेंबर को हम क्या कह देते हैं, Taenia, Taenia solium, Taenia saginata, ये मेंबर सिस्टोडा के हैं। और इनमें क्या होती है, क्योंकि इंडो पैरासाइट है, ये कैसे भाई, इंडो पैरासाइट। और इंडो पैरासाइट होने के कारण अगर पूछा जाता कि कैसे पैरासाइट है, तो these are Indo parasite.
इंडोपैरासाइट्स होने के कारण इनमें एलिमेंट्री कैनाल क्या होती है? एब्सेंट। तो इसका सिस्टोडा में एब्सेंट होती है। क्या बात है, सभी के सभी साथी इसका राइट आंसर दे रहे हैं। क्वेश्चन नंबर तेईस का सही जवाब क्या होगा? सिस्टोडा। और सिस्टोडा में एब्सेंट होती है तो सिस्टोडा आंसर कौन सा है? बी, बी फॉर बेस्ट। और आप सभी लोग बेस्ट हैं हमारी नजर में। चलिए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, स्यूडोसीलो में आपने कहा स्यूडो मेटामेरिज्म is found in. देखिए इंपॉर्टेंट सवाल है, स्यूडो मेटामेरिज्म इज किस क्लास के मेंबर में पाई जाती है? फैसियोला में, टीनिया में, प्लेनेरिया में, एस्केरिस में। अगर बात करते हैं कि pseudo metamerism is found in, तो ध्यान देना दोस्त, स्यूडो मेटामेरिज्म ये सिस्टोडा के मेंबर्स में पाई जाती है। किसके मेंबर्स में पाई जाती है? स्यूडो मेटामेरिज्म का मतलब ये सिस्टोडा के मेंबर्स में पाई जाती है। और अगर सिस्टोडा के मेंबर्स में पाई जाती है, अगर हम बात करें कि मेंबर ऑफ किस में पाई जाती है, सिस्टोडा के मेंबर्स में पाई जाती है। और सिस्टोडा के मेंबर कौन सा है? फैसियोला अगर पूछा जाए, या टीनिया मेंबर्स में पाई जाती है किसमें? सिस्टोडा में। तो सिस्टोडा का मेंबर कौन कौन सा है? फैसियोला। फैसियोला किसका मेंबर है? फैसियोला तो मेंबर सिस्टोडा का है नहीं। Fasciola is the member of, बताइए, Fasciola is the member of Trematoda, तो ये तो होगा नहीं। टीनिया, टीनिया जी हाँ बिल्कुल, cystometromerism is the member of किसमें? सिस्टोडा में होता है। प्लेनेरिया में टर्मिनेरिया का मेंबर है, एस्केरिस में होगा नहीं। तो स्यूडो मेटामेरिज्म जब बात करते हैं, स्यूडोसील कैविटी एक इंपॉर्टेंट सवाल है कि pseudocoel cavity is found in, तब तो एस्केरिस होगा। अगर सवाल ये पूछा जाता है कि स्यूडोसील कौन सी भाई, pseudocoel cavity, pseudocoel cavity is found in, तो किसमें बताई देंगे? एस्केरिस में स्यूडोसील कैविटी पाई जाती है। एस्केरिस में कौन सी कैविटी पाई जाती है? बट यहाँ पर क्या pseudo metamerism is found in, तो क्या करेंगे? टीनिया। और कितने साथियों ने इसका राइट आंसर किया? चौबीस का, चौबीस का जिन लोगों ने बी आंसर किया, B hundred percent right answer. Question number twenty four का सही जवाब क्या होगा? चलिए दोस्त, चौबीस का राइट आंसर होगा बी। प्रश्न नंबर पच्चीस आपके स्क्रीन पर, question number twenty five on your screen, question number twenty five on your screen, आपके स्क्रीन पर। चलिए सभी लोग पढ़ेंगे, करेंगे फटाफट answer. Question number twenty five on your screen. पच्चीस नंबर प्रश्न क्या कह रहा है? Which of the following is a worm but not, निम्नलिखित में से एक वार्म है बट not flat worm. कह रहे which of the following is a worm, एक वार्म तो है but not a flat worm. निम्नलिखित में से कौन सा एक कृमि तो है लेकिन चपटा कृमि नहीं है, बताइए। तो डूसिया, टीनिया, इंट्रोबियस, इकाइनोकोकस। अगर हम बात करते हैं डूसिया, डूसिया की आ, बिल्कुल डुगेसिया, टीनिया और एकाइनोकोकस इंट्रोबियस। ध्यान दीजिएगा, एकाइनोकोकस ये इसको हम लोग क्या कह देते हैं, डॉग टेप वॉर्म कह देते हैं। इसको क्या कह देते हैं, डॉग टेप वार्म कहते हैं। तो अब बताओ, ये तो एक वार्म हो गया, टेप वार्म है, लेकिन टेप वार्म कौन सा है, फ्लैट वार्म कौन सा है, डॉग, इकाइनोकोकस। टीनिया को आपको पता है, टीनिया को क्या कह देते हैं, टीनिया ये फ्लैट वॉर्म है ही, आपको पता है कि Taenia is a flat worm, इसको चपटे कृमि में रखते हैं। डुगेसिया की अगर हम बात करते हैं तो Dugesia is also is the worm, और डुगेसिया भी एक प्रकार का बॉम्ब है, और ये मेंबर किसका है अगर पूछा जाता है तो ध्यान रखना दोस्त, it's a member of, अगर पूछा जाता है डुगेसिया तो इस किस क्लास का मेंबर है, तो डुगेसिया जो प्लेनेरिया होती है उसी को कहते हैं, किसे कहते हैं, प्लेनेरिया। तो अगर प्लेनेरिया का मेंबर डुगेसिया है तो इसका फिर कौन सा होगा सही आंसर? निम्नलिखित में से एक बार्म तो है लेकिन फ्लैट वॉर्म नहीं है, एंट्रोबियस। तो Enterobius is not a flat worm, तो इसका सही जवाब क्या होगा? बिल्कुल साथियों 25 का सी। कुछ लोग तो यही कह रहे हैं, अरे प्लेनेरिया को ही क्या कह देते, planaria is also known as Dugesia. तो प्लेनेरिया तो आपको पता है कि फ्लैट वॉर्म में आता है, चपटे कृमि में आता है। तो इसका सही जवाब क्या करेंगे, 25 का, 25 का इंट्रोबियस इसका राइट आंसर होगा। 25 का जितने लोगों ने सी किया वो 100% होगा राइट आंसर। इंट्रोबियस को चुन्ना बार्म या पिन बॉम्ब कहते हैं, ये चपटा कृमि तो है but not is the member of, बताइए Enterobius is the not is the member of flat worm, ये फ्लैट वॉर्म का मेंबर नहीं है। क्वेश्चन नंबर 26 आपके स्क्रीन पर, डॉग टैप वॉर्म is, बताइए अभी मैंने बताया था डॉग टैप वॉर्म किसे कहते हैं, बताइए, इकाइनोकोकस को या अपिस्थो और किसको, या इकाइनोस्टोमा को या टीनिया को। जब पूछा गया कि डॉग टैप वॉर्म, अभी मैंने बताया था is the member of, is the member of किसको, इकाइनोकोकस, और इकाइनोकोकस मेंबर किसका है, तो सिस्टोडा का मेंबर है। अगर पूछा जाता है कि Echinococcus is the member of Cestoda, Cestoda class का मेंबर है, और इसको इकाइनोकोकस को क्या कहते हैं, डॉग टेप वॉर्म। अभी मैंने थोड़ी देर पहले एक्सप्लेनेशन में आपको बताया था। बिल्कुल साथियों 26 का ए होगा राइट आंसर, और मैं देख पा रहा हूं सभी साथी इसका दे रहे हैं सही जवाब 26 का ए। क्या बात है। चलिए क्वेश्चन नंबर 27 आपके स्क्रीन पर, question number 27 on your screen, regeneration of power is based study. देखिए बहुत अच्छा सवाल है, इस पर भी स्टार लगा लेंगे। स्टार इसलिए लगा लेंगे क्योंकि important question for TGT PGT, ये भी कई बार TGT PGT में आया हुआ सवाल एनबीएस केवीएस के लिए इंपॉर्टेंस है। Power of regeneration can best be study, सबसे ज्यादा मैंने कहा था ना चाकू की धार पर, बताइए किस एनिमल को चाकू की धार कहा जाता है? तो चाकू की धार पर उसके जितने सेगमेंट कर लेंगे, चाकू की धार पर प्लेनेरिया के जितने सेगमेंट कर लेंगे उतना ही प्लेनेरिया क्या होगा, उतना ही प्लेनेरिया। तो डुगेसिया या ऑब्लिक प्लेनेरिया, आपको पता कि पावर ऑफ रीजनरेशन मैक्सिमम रखता है, जितने टुकड़े करेंगे हर टुकड़े से एक नया एनिमल डेवलप हो जाएगा। तो power of regeneration maximum is found in planaria. तो 27 का सही आंसर क्या होगा? बिल्कुल ए इज राइट आंसर। सभी साथी एम्पियाक्सिस अर्थवर्म एस्केरिस नहीं होगा, इसका राइट आंसर क्या होगा? Planaria. Ear are present in, बताइए, सॉरी आई, ईयर नहीं, आई आर प्रेजेंट इन, किसमें पाई जाती है आंखें? कहा गया कि eyes are present in Dugesia में, मेटा फिर में, टीनिया में या फैसियोला। निम्नलिखित में से कौन सा एक ऐसा है जिसमें आंखें पाई जाती हैं? तो ध्यान दीजिएगा आईज आर प्रेजेंट इन, भाई ये जो प्लेनेरिया है ये एक्टोपैरासाइट होता है, प्लेनेरिया इज एक्टोपैरासाइट। ये कैसा होता है? एक्टोपैरासाइट। और एक्टोपैरासाइट होने के कारण इसमें ध्यान दीजिएगा, अगर सवाल पूछा था कि ये बाकी कौन कौन से, बाकी कौन कौन से हम कहें, मेटाफिर, टीनिया, फैसियोला, ये सभी कैसे होते हैं? इंडोपैरासाइट। ये कैसे होते हैं? इंडोपैरासाइट। तो इंडोपैरासाइट्स में क्या होती हैं? आइस एब्सेंट होती हैं, बट डुगेसिया या प्लेनेरिया अगर इसकी बात करते हैं तो इसमें आई क्या होती है? प्रेजेंट होती है। आंसर क्या होगा? ए। बिल्कुल 28 का ए। आंखें डुगेसिया में पाई जाती हैं। हाँ बिल्कुल जी, आंखें किसमें पाई जाती हैं? डुगेसिया। ये फ्री लिविंग है, बिल्कुल फ्री लिविंग है, ये एक्टोपैरासाइट फ्री लिविंग, इसमें आई प्रेजेंट होती है। Question number, question number 29, planaria are, बताइए प्लेनेरिया अगर पूछा जाता है कि प्लेनेरिया आर, बताइए दोस्तों प्लेनेरिया सोलेटरी है या ग्रिगेरियस है या पैरासाइट है या कॉलोनियल है। अगर बात करते प्लेनेरिया, प्लेनेरिया होता है कैसा, तो सभी साथी करेंगे फटाफट answer. Planaria is a, planaria is a, ये सोलेटरी है, ग्रिगेरियस है या पैरासाइट्स है या कॉलोनियल है। प्लेनेरिया 29 का बी ग्रिगेरियस किसने दिया? सुषमा किरण ने सबसे पहले आंसर दिया। कुछ ए बता रहे हैं सोलेटरी, कुछ बी बता रहे हैं, क्या बात है, बहुत सारे लोग सी बता रहे हैं, लेकिन इसका सही जवाब क्या होगा? आपने कहा planarians are, planarians are gregarious, ये कैसे होते हैं? ग्रिगेरियस होते हैं, प्लेनेरियंस आर ग्रिगेरियस। तो इसका आंसर क्या होगा? 29 नंबर का वो सही आंसर होगा बिल्कुल साथी बी। और सेशन का लास्ट क्वेश्चन, आज के सेशन का अंतिम सवाल आपके स्क्रीन पर हो जाइए तैयार सेशन के लास्ट क्वेश्चन का राइट आंसर देने के लिए। क्वेश्चन नंबर 30 ऑन स्क्रीन देखिए, regeneration can be best described in removal of unwanted parts.
deformation of lost part या रीहीलिंग ऑफ बॉन्ड या रिप्लेसमेंट ऑफ लॉस्ट पार्ट। चलिए सेशन का अंतिम सवाल, बेहतरीन सवाल, क्वेश्चन नंबर तीस आपके स्क्रीन पे। Regeneration can best described by, बताइए सबसे अच्छा रीजनरेशन हम कैसे डिस्क्राइब कर सकते हैं? जितने भी साथी, कुछ तीस का बता रहे हैं डी, कुछ बता रहे हैं तीस का सी। अरे भाई बताओ, रिमूवल ऑफ अनवांटेड पार्ट, अगर अनवांटेड पार्ट को हम रिमूव करते हैं तो क्या पावर ऑफ रीजनरेशन इसमें मैक्सिमम होगी? क्या पावर ऑफ रीजनरेशन मैक्सिमम होगी? जी नहीं। Can be best described by deformation of lost part, भाई डिफॉर्मेशन करिए, रिमूवल करिए, बात एक ही है। रीहीलिंग ऑफ बॉन्ड, बॉन्ड फटाफट रीहील हो जाता है, या रिप्लेसमेंट ऑफ लॉस्ट पार्ट, अगर कोई पार्ट लॉस्ट हुआ तो उसको रिप्लेस कर देना ही क्या कहलाता है? रीजनरेशन। रीजनरेशन का मतलब पुनर् पुनर्जन्म होना। तो अगर कोई पार्ट क्या हो जाता है, अगर कोई पार्ट चला गया तो उस पार्ट को बिल्कुल, उस पार्ट को साथियों क्या करते हैं, उस पार्ट को रिप्लेस करते हैं। और सेशन का अंतिम सवाल आप सभी लोगों ने बेहतरीन ढंग से दिए हैं राइट आंसर। तो कैसा रहा आज का सेशन आपको बता दूं, अब TGT PGT जीव विज्ञान की डेली प्रैक्टिस जो रात्रि नौ बजे चला करती थी, अब उसका समय शाम सात बजे हो गया है। तो शाम सात बजे सभी साथी उपस्थित होंगे chandra institute के TGT PGT के यूट्यूब चैनल पर राजीव सर के साथ। तो thank you दोस्तों, सभी साथियों को एक बार बहुत बहुत धन्यवाद सेशन से जुड़ने के लिए। ऐसे ही धुआंधार TGT PGT की प्रैक्टिस करते रहिए हमारे साथ chandra institute के यूट्यूब चैनल पर। तो चलिए दोस्तों, good night all of you. सभी साथियों को क्लास से जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Good night all of you.